नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में चुनावी संग्राम लगातार जारी है। दो चरण के मतदान अभी बाकी है। पहले चरण का मतदान संपन्न हो चुका है और दूसरे चरण के मतदान से पूर्व अब बिहार में महागठबंधन ने एक नया दाव खेल दिया है। दाव यह है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है RJD के राष्ट्रीय प्रवक्ता ने, मनोज झा ने, और प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मनोज झा ने कहा है कि आने वाले समय में 10 नवंबर को बिहार में सरकार जो बनेगी वो महागठबंधन की बनेगी, तेजस्वी यादव सीएम होंगे और तेजस्वी यादव सीएम होने के बाद, मतलब सीएम बनने के बाद तेजस्वी यादव सीधा दिल्ली जाएंगे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बिहार के वो विशेष राज्य का दर्जा दिलाने के लिए मांग पत्र लेकर वो pm modi से मिलने जाएंगे और pm modi से ये मांग पत्र देकर बिहार को विशेष राज्य का दर्जा बनाने के लिए कहेंगे। क्योंकि मनोज झा ने कहा है, जो कि RJD के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, उन्होंने कहा है कि एनडीए की सरकार ने ऐसा किया नहीं है। पंद्रह साल के कार्यकाल में बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला है और सीएम बनने के बाद तेजस्वी सीधा प्रधानमंत्री के पास बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने को लेकर मांग पत्र लेकर pm modi से मिलने जाएंगे और अगर ऐसा नहीं हुआ, केंद्र अगर इसे, इसकी, इसकी सहमति नहीं देता है तो आमरण अनशन पर बैठ जाएंगे तेजस्वी यादव। यह कहना है RJD के राष्ट्रीय प्रवक्ता मनोज झा का। और क्या कुछ कहा है RJD के प्रवक्ता ने, आप सुनिए खुद, खुद इस वीडियो में।
हम बिहार में चुनाव जीतने के बाद आप फिर भी प्रधानमंत्री रहेंगे। नेता प्रतिपक्ष मुख्यमंत्री बनने के बाद आपके पास ज्ञापन लेके जाएंगे विशेष राज्य का दर्जा का। और अगर विशेष राज्य के दर्जे को आपने नहीं माना, आपकी सरकार ने वही हठधर्मिता दिखाई, तो मैं आज दावे के साथ आप तमाम मीडिया वालों के समक्ष कह रहा हूं जो कि नेता प्रतिपक्ष कह चुके थे, आमरण अनशन पे बैठेंगे कि बिहार कटोरी लेके विशेष राज्य का खैरात नहीं मांग रहा है। बिहार को हक चाहिए। इस मुल्क के बनने में, उसकी बनावट बुनावट में बिहार का योगदान है। अब केंद्र का काम है कि बिहार की बनावट बुनावट को आगे ले जाने के लिए आप विशेष राज्य का दर्जा दीजिए। हाँ।
तो सुना आपने, RJD के राष्ट्रीय प्रवक्ता मनोज झा ने कहा है कि आमरण अनशन पर बैठेंगे तेजस्वी यादव अगर बिहार को विशेष राज्य का दर्जा ना मिला तो। अब सीएम तेजस्वी बनते हैं या नहीं बनते हैं ये तो आने वाला वक्त बताएगा। 10 नवंबर को ही चुनाव के नतीजे आने वाले हैं और 10 नवंबर को ही क्लियर होगा कि बिहार में सरकार किसकी बनेगी और सरकार अगर उनकी बनती भी है तो क्या वो अपने इस बात को पूरा करेंगे, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और आपको मैं बता दूं कि दो चरण के मतदान अभी होने बाकी हैं। 3 नवंबर को दूसरे चरण का मतदान और 7 नवंबर को तीसरे चरण यानी कि आखिरी चरण का मतदान है और 10 नवंबर को बिहार vidhanasabha chunaw के नतीजे आने वाले हैं। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत और देखते रहिए NATION NEWS को और vidhanasabha chunaw के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। नमस्कार।